रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव में NDA प्रत्याशी सुनीता चौधरी को मिली जीत के बाद जश्न का दौर शुरू हो गया। रामगढ़ में सुनीता चौधरी के साथ महिलाओं ने जश्न मनाया। महिलाओं ने एक दूसरे को रंग अबीर लगाए और खुशी का इजहार किया।
जो रामगढ़ विधानसभा के उपचुनाव का रिजल्ट निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा डिक्लेयर किया गया है, उसमें लीडिंग कैंडिडेट आजसू पार्टी की सुनीता चौधरी को डिक्लेयर किया गया है, जिनका अंतर इक्कीस हज़ार नौ सौ सत्तर है, twenty one thousand nine seventy.
वहीं रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव में NDA प्रत्याशी सुनीता चौधरी को मिली जीत के बाद जश्न का दौर शुरू हो गया। रांची में BJP प्रदेश कार्यालय और आजसू के दफ्तर में जश्न मनाया गया। इस दौरान कार्यकर्ता ढोल नगाड़ों के साथ अबीर गुलाल लगाकर खुशी मनाते हुए दिखे और आतिशबाजी भी की।
पूरे देश से कांग्रेस मुक्त भारत हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी का कमल हर जगह खिल रहा है। रामगढ़ में भी उपचुनाव हुआ, भारतीय जनता पार्टी और आजसू गठबंधन की भारी बहुमत से विजयी हुई है।
देखिए, तीन राज्यों के चुनाव ने यह बात जरूर सिद्ध की है, परिणाम ने, कि देश की जनता मोदी के साथ खड़ी है। देश की जनता मोदी मतलब डेवलपमेंट के साथ खड़ी है। देश और दुनिया के अंदर विकास पुरुष के जाने पहचाने मोदी जी। और आप देखो, नॉर्थ ईस्ट की जीत बहुत बड़ी जीत, और रामगढ़ की जीत ने तो उल्टी गिनती शुरू कर दी है कांग्रेस और जे एम एम के लिए।
रामगढ़ की जो उपचुनाव हुई है और जिसमें हम लोग ऐतिहासिक जीत हम लोगों ने दर्ज करा है, आजसू पार्टी ने दर्ज करा है, यह आजसू पार्टी की मेहनत है और घर घर हम लोगों ने जिस तरह से पहुंचकर काम किया है, आजसू पार्टी ने जिस तरह से घर घर जाकर काम किया है, तो ये पूरा रामगढ़ जो है वो दिखा दिया कि पूरा रामगढ़ ही आजसू का परिवार है।
सबसे पहले रामगढ़ जो उपचुनाव हुआ है और सुदेश जी ने जैसे बोला था कि डेढ़ लाख पार कर देंगे, तो आजसू ने जो विरोधी थे वहाँ के, उन्होंने डेढ़ लाख पार करके उन्होंने सबसे पहले उन्हें आईना दिखाने का काम किया है। ये तो शुरुआत है, अभी दो हज़ार चौबीस के चुनाव में पता चलेगा कि जिस जिस जगह पे आजसू को सीट मिलती है वो इसे बढ़ चढ़कर अधिक मात्रा में दो हज़ार चौबीस की तैयारी करेंगे और उन्हें जीत में तब्दील करेंगे।
गढ़वा में भी आजसू ने जश्न मनाया। पार्टी कार्यकर्ताओं ने शहर के नवादा मोड़ से रंका मोड़ तक बैंडबाजे के साथ रंग अबीर गुलाल उड़ाते हुए जुलूस निकाला। शहर के रंका मोड़ पर पहुंचकर आजसू और BJP कार्यकर्ताओं ने मिलकर जीत का जश्न मनाया। दोनों पार्टी के कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे को अबीर लगाकर और मिठाई खिलाकर बधाई दी।
रामगढ़ का चुनाव एक स्पेसिफिक रामगढ़ सीट को मत देखिए, आप, आप समझिए जनता के मिजाज को समझिए। ये जो हेमंत जी महागठबंधन का सरकार जो खतियानी जोहार यात्रा, नौजवानों को रोजगार देने के नाम पर जो ठगने और छलने का काम किया, नौजवान समझ गया। यह चुनाव कहीं ना कहीं निश्चित तौर पर यह इंगित करता है कि आने वाला सरकार इसका महागठबंधन का तो सुपड़ा साफ होगा ही, समझिए NDA का सरकार बनेगा।